आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। हमारा चैनल का नाम स्टडी KSF है। स्वागत करती हूँ आप सभी का। और आज की वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि जिसने भी स्वयं सहायता समूह बनाया है तो अब आपके गांव में अगर ग्राम संगठन बन गया है तो ग्राम संगठन के अंतर्गत जो उपसमितियां बनाई जाती हैं तो उप समितियों के माध्यम से रोजगार के अवसर भी बहुत सारे आते हैं। बहुत सारी नौकरियां जो गांव में स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को दी जाती हैं, उन पर हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे ताकि आपको सही जानकारी हो और आप भी रोजगार से जुड़ पाएँ और अच्छी आमदनी कमा पाएँ और अपने परिवार की आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ कर पाएँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी बात बताऊंगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। कोई भी बात हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं और आपको वीडियो के एंड तक जाकर जानकारी अच्छे से प्राप्त हो पाएगी, तो इसलिए वीडियो को स्किप करके या छोड़कर बिल्कुल ना देखें। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी इंपॉर्टेंट जानकारी की वीडियो आपको पहले से पहले मिलती रहे और मेरे चैनल के माध्यम से आपको जो जानकारी दी जाती है वो आपको और कहीं नहीं मिलने वाली। चलिए आज की विषय पर बात कर लेते हैं। देखिए, जो पुराने समूह हैं वहाँ तो समितियाँ बहुत पहले ही बन गई होंगी, उनको नॉलेज भी इस बात की होगी, लेकिन जहाँ कहीं समूह अभी छः सात आठ महीना पुराने हैं या एक वर्ष पुराने भी हैं, कभी लेट हो जाता है और कोरोना की वजह से जो है काफ़ी काम नहीं भी हो पाए हैं, उनके लिए मैं आपको बता दूं कि जब ग्राम संगठन आपका बन जाता है तो उसके अंदर karykarini samiti बनाई जाती है और उस karykarini samiti में ये उपसमितियां बनाई जाती हैं। तो ग्राम संगठन कैसे बनता है, karykarini samiti क्या होती है, कैसे बनती है, इस पर मैं वीडियो पहले से ही बना चुकी हूँ और लिंक ऊपर आई बटन में दे दूँगी और वीडियो के एंड में आप जो है लास्ट में देखिएगा, एंड स्क्रीन पर वीडियो लगी होगी, वहाँ से देख सकते हैं। और इसके अलावा आपको मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूँगी ग्राम संगठन का, तो वहाँ से भी आप वीडियो देख सकते हैं। बात कर लेते हैं कि जो karykarini samiti हमारे ग्राम संगठन में बनती है उसमें से ही वो जो karykarini samiti की जो दीदियाँ होती हैं वो समूह की तीन दीदियाँ होती हैं, हर समूह की तीन तीन दीदियाँ karykarini samiti में होती हैं। तो कम से कम karykarini samiti में 20 से 30 दीदियाँ होती हैं। तो उन्हीं दीदियों को अलग-अलग काम बांट दिया जाता है, उनकी समिति बना दी जाती हैं और एक समिति में तीन चार या पांच दीदियाँ होती हैं और वो अपनी अपनी समिति का काम देखती हैं। तो ये उप समितियों के अंतर्गत ही विभिन्न नौकरियां आती हैं, जिस पर मैं अलग-अलग वीडियोस बना चुकी हूँ। चैनल पर जाइए और सभी वीडियोस को देखिए। जैसे कि इन्हीं समितियों के अंतर्गत फिर आपको कृषि सखी की नौकरी है, आजीविका सखी की नौकरी है, उद्योग सखी की नौकरी है और आपका जो बैंक सखी की नौकरी है और आपकी बीसी सखी की नौकरी इसी के अंतर्गत आती है। इसी तरह से पशु सखी की नौकरी है। विभिन्न नौकरियां हैं जिन पर मैंने पहले से वीडियो बना रखी है। तो ये जितनी भी सखियां जो तैनात की जाती हैं, ये ये समितियां हैं, यहीं की इन्हीं की निगरानी में रहती हैं और सारा ब्यौरा इन्हीं को देखना पड़ता है। तो विभिन्न प्रकार की समितियां बनती हैं और उसी समिति के माध्यम से आपको विभिन्न सखियों की नौकरियां भी प्राप्त होती हैं, समय समय पर रखी जाती हैं। और ग्राम संगठन जैसे ही आपका बन जाता है और तो वह बहुत सारे जो है नौकरी के अवसर आपको मिलने वाले हैं। तो अभी तक आपने अगर समूह नहीं बनाया ज़रूर बना लीजिए। और अगर आपका समूह तीन से पाँच छः महीना पुराना है तो ग्राम संगठन के लिए आप जाकर ब्लॉक पे बात करिए और आपका ग्राम संगठन बन जाएगा तो क्लस्टर में भी जुड़ जाएगा, क्योंकि आगे जाके जिस तरह से समूह को ग्राम संगठन में जोड़ते हैं तो ग्राम संगठन को क्लस्टर में जोड़ते हैं। और अब मैं आपको यहाँ पर ये बता दूँ कि जो समितियाँ बनती हैं उनके क्या नाम होते हैं, और ये भी जान लीजिए कि समितियाँ सब जगह एक सी नहीं होती हैं। जो चार हैं वो कुछ प्रमुख हैं, वो सब जगह एक सी हो सक होती हैं, लेकिन आ, बाकी समितियां ग्राम संगठन अपनी आवश्यकता के अनुसार बना लेता है। आगे ग्राम संगठन में जो पदाधिकारी होते हैं अपने गांव की स्थिति के अनुसार समितियों का गठन करते हैं। और जो समिति ग्राम संगठन में सरकारी पैसा फंड का आता है तो उसका उपयोग उसी तरीके से वो लोग करते हैं। वो ये देखते हैं कि हमारे गांव में सबसे अधिक आवश्यकता किस चीज़ों की है, कौन से अधिक मुद्दे हैं, कौन सी अधिक आवश्यकताएं हैं, तो उसी हिसाब से समितियां बनाई जाती हैं। और गांव का सर्वे करके सभी आंकड़े इकट्ठे होते हैं और बहुत सारा विकास गांव में इनके द्वारा किया जाता है। यहाँ पर हम देख लेते हैं कि karykarini samiti में जो उप समितियाँ होती हैं, तो karykarini samiti जो है अपनी उप समितियों की समीक्षा करती है कार्यकलापों की, कि क्या काम अब तक आपने किया है, कितना सर्वे किया है, गांव में कैसे क्या आपका काम आ, का सर्वे है, कि, कि कितना काम हुआ है, विकास नहीं हुआ है, सब जो है आपको सर्वे करके लिखना होता है। यहाँ पे पांच समितियां दी हुई हैं और आवश्यक समिति सबसे होती है, सबसे आवश्यक समिति होती है जैसे आपका सामाजिक समिति, बैंक जुड़ाव समिति, ऋण वसूली समिति और जो आपका खरीदारी समिति हैं। और इसके अलावा मैं आपको लाइन से पढ़ के बता दूं तो सामाजिक अंकेक्षण समिति, ऋण वसूली समिति, बैंक जुड़ाव समिति, सामाजिक समिति, खरीदारी समिति। नीचे ये भी लिखा हुआ है कि संसारी सरकारी संस्था के साथ समन्वय स्थापित विभिन्न योजना तथा उनके सेवाओं पर चर्चा, जैसे विधवा पेंशन, वृद्धा pension, N R E G S, anganwadi, मध्याह्न भोजन, अन्य योजनाओं के माध्यम से जो है वो चर्चा करना और उनकी जानकारी, उनका सर्वे करना, ये सब काम जो है समितियां करती हैं।
और इन सभी नौकरियों की जानकारी आपको ग्राम संगठन और ब्लॉक के माध्यम से मिलती रहेगी, क्लस्टर के माध्यम से मिलती रहेगी। आपका ग्राम संगठन सारी योजनाओं की जानकारी और सभी जानकारी आपको देता है। ग्राम संगठन ही हमारे सभी समूहों का एक तरह से गांव में ऑफिस होता है। तो यहाँ पर हम आपको बता दें कि जो समितियाँ हैं, तो इसके अलावा भी जो समितियाँ ग्राम संगठन में बनाई जाती हैं वो प्रमुख समितियाँ होती हैं, जैसे कि शिक्षा समिति, स्वास्थ्य समिति और आ, जो है आपका जैसे गांव में रोजगार आजीविका समिति, रोजगार देने के लिए आजीविका समिति बनाई जाती है। भाई किसको रोजगार चाहिए, कौन अभी तक बेरोजगार है, तो आजीविका समिति होती है। और जो है सा, आपकी सामाजिक समिति तो पहले ही बना दी जाती है, क्योंकि सामाजिक समिति के अंतर्गत बहुत सारे मुद्दे होते हैं। सामाजिक समिति के अंतर्गत आपके बहुत सारे मुद्दे ग्राम के विकास से जुड़े हुए होते हैं, जैसे कि बाल विवाह हो गया, दहेज प्रथा हो गई, और गांव के विकास पर आधारित जैसे नाली है, सड़क है, और बहुत सारी ऐसी जो है आवश्यकता की जो चीज़ें हैं उन पर, और जो है घरेलू हिंसा पर आधारित है। तो बहुत सारे ऐसा जो है समितियां तैयार की जाती हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट समिति जो समूहों के लिए बनाई जाती है वो समिति आपकी बनाई जाती है कि समूह निगरानी समिति। समूह निगरानी समिति ये समूहों की निगरानी करते हैं कि ये कितनी स्थिति इनकी सही है, ये ऋण जितना मांग रहे हैं इनको दिया जाए कि ना दिया जाए। तो ऋण के लेन देन के बारे में जब परिवारों को, समूहों को चेक करते हैं तो वो जो समिति होती हैं उसको नाम देते हैं समूह समूह संपत्ति निगरानी समिति। इस तरह से संपत्तियों का ब्यौरा चेक करती हैं महिलाएं कि इनको ऋण अगर पचास हज़ार दे दिया जाएगा तो इनके घर में क्या काम होता है, ये दे पाएंगे कि नहीं। तो सब इस तरह से। और बाकी समूह की निगरानी समिति, समूह ठीक चल रहे हैं कि नहीं, विकास हो रहा है कि नहीं, कौन सा समूह पीछे रहा जा रहा है, किस समूह में क्या समस्या है, समूह निगरानी समिति का काम होता है। बहुत सी ऐसी समितियां तो अपने हिसाब से सब जगह समितियां बनती हैं और इन्हीं के माध्यम से आपको रोजगार उपलब्ध होता है। अगर आप इन सब समितियों के बारे में डिटेल्स जानना चाहते हैं तो अगली वीडियो में उप समितियों पर बनाने वाली हूँ, जिसमें मैं डिटेल में समझाने वाली हूँ कि प्रत्येक समिति का क्या-क्या काम होता है और दीदियाँ उसमें कैसे किस तरह से काम करती हैं। तो उसको ज़रूर समझ लीजिए ताकि जब आप इसमें जुड़ें तो आपको पहले से इसकी नॉलेज होनी चाहिए। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नेक्स्ट वीडियो देखना बिल्कुल ना भूलिए, क्योंकि सभी समितियों के बारे में विस्तार से बताने वाली हूँ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पूरा देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।